श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? देखिए, कल 16 दिसंबर शुक्रवार के दिन पौष मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी है, शुक्रवार की अष्टमी है और कल प्रीति योग के साथ साथ आयुष्मान योग भी है, यानी कि बहुत ही दुर्लभ योग के साथ ये शुक्रवार की अष्टमी आई है। और शुक्रवार की जो अष्टमी होती है वो विशेषकर धन, वैभव, यश, मान सम्मान, ऐश्वर्य में बढ़ोतरी करती है और आयुष्मान योग भी है। तो बहुत ही दुर्लभ योग और दुर्लभ सहयोग है और इसीलिए आपको मात्र इकतीस थर्टी वन चावल के दाने लेने हैं और उसी से आपको बहुत ही सुंदर सा उपाय करना है। पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुनकर के समझाने का पूरा प्रयास करूंगा कि किस प्रकार से आपको ये सुंदर सा उपाय करना है। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक करें और चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। देखिए, शुक्रवार की अष्टमी का ये उपाय है तो ये शुक्र ग्रह को भी मजबूत करता है। देखिए, करना क्या है, मात्र 31 चावल के दाने लेना है। चावल के जो कच्चे दाने होते हैं, कच्चे साबुत जो चावल के दाने हैं वो आपको लेना है और चावल के दाने खंडित नहीं होना चाहिए, विशेष इस बात का ध्यान रखना। साथ में लेंगे एक तांबे के पात्र के अंदर जल और 2 चम्मच कच्चा दूध, अलग से 2 चम्मच कच्चा दूध भी आपको लेना है और लेना है मात्र एक बेलपत्र। देखो, अगर बेलपत्र नहीं मिल पाता है आपको तो भगवान शिव के ऊपर चढ़े हुए बेलपत्र का उपयोग आप कर सकते हैं। तो आप भगवान शिव के ऊपर जब चढ़े हुए बेलपत्र लेते हैं तो शुद्ध जल डाल करके उसका उपयोग कर सकते हैं। अब ये जो सारी सामग्री लेकर के आपको भगवान शिव के मंदिर में जाना है। देखिए, प्रीति योग जो है वो सुबह सात बजकर छियालीस मिनट पर समाप्त हो जाएगा और उसके बाद आयुष्मान योग रहेगा और आयुष्मान योग दिन भर रहेगा। तो ये जो उपाय है आप दिन भर कभी भी आप, आपको जब समय मिले तब आप ये उपाय कर सकते हैं। ये उपाय विशेषकर आपकी जो मनोकामना है, धन, वैभव, यश, मान, सम्मान, ऐश्वर्य में प्राप्ति हो, ऐसी आपको कामना करते हुए ही यह आपको उपाय करना है। देखिए, करना क्या है, ये सारी सामग्री लेकर के आपको भगवान शिव के मंदिर में जाना है। देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना है, तांबे के पात्र के अंदर जो जल है वो भगवान शिव के ऊपर अर्पित कर देना है श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप करते हुए। आगे आपको बात समझ में। अब आप क्या करेंगे, 31 चावल के जो दाने हैं आपको आपके सीधे हाथ में रखना है, ठीक है। और उसके बाद आप क्या बोलेंगे, ईदम अक्षतम ओम नमः शिवाय। स्क्रीन पर आपको ये मंत्र मिल जाएगा, ईदम अक्षतम ओम नमः शिवाय, ठीक है। और 31 बार जब आपने मंत्र बोल दिया, आप क्या करेंगे, ये जो चावल के दाने हैं, देखिए ये जो 31 चावल के दाने हैं, हथेली से ही आपको भगवान शिव के ऊपर अर्पित कर देना है, ठीक है। 31 बार मंत्रों का जाप कर लिया और उसके बाद आपको भगवान शिव के शिवलिंग पर अर्पित कर दिया। अब आप क्या करेंगे, जो एक बेलपत्र है उस बेलपत्र की जो चिकनी वाली जो साइड है ना, देखिए अब आपके पास है एक बेलपत्र और कच्चा दूध। देखिए करना क्या है, जो बेलपत्र की जो चिकनी वाली साइड है ना, वहां पर आपको ऊपर वाली जो पत्ती है वहां पर आपको इन तीनों पत्तियों पर आपको कच्चा दूध लगाना है। थोड़ा सा कच्चा दूध आप लगा दें ऊपर वाली पत्ती पर, साइड वाली दोनों पत्तियों पर आप कच्चा दूध लगा दें। और इसके बाद जहां पर आपने चावल अर्पित कराए हैं भगवान शिव के ऊपर, उन्हीं के चा, उन्हीं चावलों के ऊपर आपको ये आपकी जो भी विशेष मनोकामना है, धन संबंधित, मान सम्मान संबंधित, ऐश्वर्य संबंधित, यश कीर्ति संबंधित जो आपकी मनोकामना है वो आपको बोलना है और ये जो बेलपत्र है आपको अर्पित कर देना है। देखिए बेलपत्र ऐसा अर्पित करना कि जो डंडी है वो जलाधारी की तरफ ही होनी चाहिए। बस इतना सा उपाय आपको करना है शुक्रवार की अष्टमी के दिन। देखिए शुक्रवार की अष्टमी के दिन आयुष्मान योग है। देखिए आयुष्मान योग के अंदर की गई पूजा लंबे समय तक आपको पुण्य फल देती है। तो ये जो उपाय है बहुत ही लंबे समय तक आपको इसका पुण्य फल प्राप्त होगा। तो ये उपाय आपको जरूर करना चाहिए। अगर आपको कुछ भी चीज समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।